कांग्रेस को लगातार लग रहे झटके, चुनाव से पहले गहरे सदमे में कांग्रेस, राहुल की रणनीति नहीं आ रही काम, कैसे पार्टी को संभालेंगे MallikarjunKharge। नमस्कार, टर्निंग पॉइंट में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ साइमा। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस का किला पूरी तरह से ढहता हुआ नजर आ रहा है और जो बचा हुआ है वो चुनाव आते आते ढह जाएगा, ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा, क्योंकि एक एक करके Congress party अपने नेताओं को खो रही है और जो लोग बचे हुए हैं वो भी कांग्रेस से धीरे धीरे करके किनारा करने के मूड में नजर आ रहे हैं। अलग-अलग राज्यों में कांग्रेस को जबरदस्त तरीके के झटके लग रहे हैं। ऐसे में Madhya Pradesh से जो खबर सामने आई है उसने कांग्रेस को पूरी तरह से हिला कर रख दिया, क्योंकि जो Madhya Pradesh कभी कांग्रेस का गढ़ हुआ करता था वहां पर अब एक भी जगह ऐसी नहीं बची है जहां पर कांग्रेस ये कह सके कि बगावत नहीं हो रही है। तो चलिए आपको भी बताते हैं कि आखिर कैसे कांग्रेस को उसके अपने ही झटके पर झटका दे रहे हैं। लोकसभा चुनाव नजदीक आते आते Madhya Pradesh में Congress party को लगातार जबरदस्त तरीके का सदमा लग रहा है। 440 वोट से बड़ा झटका लग रहा है। एक तरफ कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष Rahul Gandhi BharatJodoNyayaYatra लेकर इन दिनों Madhya Pradesh में है, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं का पार्टी छोड़कर भाजपा में जाने का सिलसिला थम नहीं रहा है, वो लगातार जारी है। इसी कड़ी में अब कांग्रेस के साथ साथ पूर्व सीएम और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष Kamal Nath के गढ़ छिंदवाड़ा से हाल ही में अलग हुए पांडुरा में एक बार फिर से कांग्रेस को बड़ी बगावत का सामना करना पड़ा है। यहां पर जिले के बड़े नेताओं ने कांग्रेस छोड़कर भाजपा को ज्वाइन कर लिया। छिंदवाड़ा जिले से हाल ही में अलग हुए पांडुरा जिले की महिला कांग्रेस अध्यक्ष रंजना बाल पांडे और पूर्व सांसद प्रतिनिधि दीपक मानेकर 3 मार्च को पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए हैं। उन्हें बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष और सांसद विष्णु दत्त शर्मा के सामने पार्टी की सदस्यता दिलाई गई। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने अंगवस्त्र पहनाकर दोनों नेताओं का भाजपा में स्वागत किया है और इस मौके पर दोनों नेताओं और समर्थक भी बड़ी संख्या में भाजपा में शामिल हुए हैं। दोनों के बीजेपी में शामिल होने के बाद ही ये अनुमान लगाया जा रहा है कि आगामी लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को कड़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। भाजपा के सूत्रों का तो यहां तक कहना है कि आने वाले दिनों में कांग्रेस के और भी नेता बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कांग्रेस पूरी तरह से बर्बाद की होने की कगार पर पहुंच सकती है। Pandhurna में कांग्रेस को झटके पर झटके लग रहे हैं। पिछले दिनों यहां कांग्रेस के कद्दावर नेता उज्जवल सिंह ठाकुर और नगर पालिका अध्यक्ष ने कुछ पार्षदों के साथ भाजपा ज्वाइन किया था। वहीं अब महिला कांग्रेस विंग ने भी बीजेपी की सदस्य लेकर कांग्रेस को झटका दिया है। बताया जा रहा है कि चुनाव से पहले और भी बड़े नेता कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में जा सकते हैं, जिससे कांग्रेस की मुसीबत बढ़ सकती है। गौरतलब है कि लोकसभा चुनाव से पहले पूर्व सीएम Kamal Nath और सांसद नकुलनाथ के बीजेपी में जाने की अटकलें थम गई हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो कांग्रेस से जो लंबे वक्त से जुड़े हुए बड़े नेता थे वो धीरे-धीरे पार्टी से किनारा करने लगे हैं। Pandhurna में लगातार कांग्रेस नेता नाराज होकर पार्टी का दामन छोड़ रहे हैं, जो आने वाले चुनाव में कांग्रेस के लिए बड़ी परेशानी का सबब बन सकता है। एक तरफ तो कांग्रेस के नेता ही कांग्रेस को मुसीबत में डाल रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ओबीसी विभाग के पूर्व राष्ट्रीय महासचिव सह पश्चिम बंगाल प्रभारी संतोष कुमार सोनी ने भी 3 मार्च को अपने समर्थकों के साथ जदयू का दामन थाम लिया, जिससे कांग्रेस को एक और सदमा लग गया। हरमू में मौजूद स्वागतम बैंक्वेट हॉल में दिन के 1 बजे से आयोजित मिलन समारोह में जदयू के प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सदस्य खीरू महतो उन्हें पार्टी की सदस्यता दिला चुके हैं और ये जानकारी पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता सागर कुमार ने खुद ही दी है। इससे पहले पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा की पत्नी और कांग्रेस सांसद गीता कोड़ा ने कांग्रेस का दामन छोड़ दिया था और भाजपा ज्वाइन कर ली थी। उन्हें बाबूलाल मरांडी ने भाजपा की सदस्यता दिलाई थी और अब गीता कोड़ा को भाजपा ने सिंहभूम सीट से लोकसभा चुनाव का टिकट भी दे दिया है। ये सदमा कांग्रेस के लिए थोड़ा कम नहीं हुआ था कि दूसरी तरफ महाराष्ट्र में भी सियासी उठापटक चल रही है। प्रदेश में इसी साल लोकसभा और विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। महाराष्ट्र में कांग्रेस को लगातार कई बड़े झटके मिल चुके हैं। हाल ही में अशोक चौहान ने भी कांग्रेस को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया था। पुराने झटकों से अभी पार्टी निकल भी नहीं पाई थी कि अब बसवराज पाटिल ने Congress पार्टी को एक और जबरदस्त तरीके का सदमा दे दिया। अशोक चौहान के बाद कांग्रेस के पूर्व मंत्री बसवराज पाटिल और रश्मि बागल भी भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गई हैं। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले भी मौजूद रहे इस दौरान और बीजेपी में शामिल होने के बाद बसवराज पाटिल ने बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व को धन्यवाद करते हुए कहा कि फडणवीस के नेतृत्व में अच्छा काम हो रहा है, अच्छे काम के कारण ही मैंने बीजेपी का दामन थामा है और आज Congress पार्टी से मेरा 40 साल का सफर खत्म हो गया। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि किसी पर कुछ भी नहीं बोलूंगा, मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं है। basavraj के शामिल होने के बाद प्रदेश के अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले ने कहा कि कांग्रेस के तमाम और नेता भी अभी बीजेपी के संपर्क में हैं। जैसे जैसे मोदी जी का काफिला महाराष्ट्र में आएगा, वैसे वैसे कांग्रेस के तमाम नेता बीजेपी में शामिल हो जाएंगे। Congress party के बड़े नेताओं के बीजेपी में आने से rahul gandhi हो या फिर महाराष्ट्र कांग्रेस के बड़े नेता बौखलाए हुए हैं, किसी पर भी अब लोगों को भरोसा नहीं हो रहा है। rahul gandhi को लेकर ये कहा जा रहा है कि वो अपनी पार्टी का तो भला कर ही नहीं रहे हैं, लेकिन जो लोग उनके साथ जुड़े हुए हैं वो भी अब उनसे अपना किनारा कर रहे हैं। इतना ही नहीं, Congress party कभी विकास के बारे में विचार न करने वाली पार्टी है। आगे नेता ने कहा है कि कांग्रेस, एनसीपी और उद्धव गुट में शायद ही कुछ लोग बचेंगे। Congress party दिशाहीन हो गई है। कांग्रेस कार्यकर्ताओं में rahul gandhi को लेकर काफी ज्यादा नाराजगी है। कांग्रेस छोटी पार्टियों का उतना सम्मान नहीं करती है जितना सम्मान बीजेपी करती है। लोकसभा चुनाव से पहले नेताओं का एक पार्टी से दूसरी पार्टी में आने जाने का सिलसिला लगातार जारी है और इसी क्रम में कांग्रेस नेता पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल भी हो रहे हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा, न्यू ज्वाइनिंग टोली के प्रदेश प्रभारी डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने भाजपा में शामिल होने वाले नेताओं को अंगवस्त्र पहनाकर पार्टी में स्वागत किया है। शाजापुर से कांग्रेस के पूर्व जिला अध्यक्ष योगेंद्र सिंह बंटी अपने समर्थकों के साथ कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए। आगर नगर पालिका अध्यक्ष नीलेश पटेल, पूर्व मंडी अध्यक्ष चंद्र सिंह मेवाड़ा, शाजापुर जिला कांग्रेस प्रवक्ता गोविंद शर्मा, जिला महामंत्री विजेंद्र पाटीदार समेत जिले की बड़ी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता, पार्षद, सरपंच और पूर्व सरपंच समेत कांग्रेस के ढाई हजार कार्यकर्ता भाजपा में शामिल हुए। प्रदेश कार्यालय में महिला कांग्रेस की प्रदेश संगठन मंत्री रश्मि मिश्रा, बरकतुल्ला विश्वविद्यालय के पूर्व कुल सचिव डॉक्टर बी भारती, कांग्रेस के रायसेन पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष भंवरलाल पटेल, पिछड़ा वर्ग मोर्चा के जिला महामंत्री मिट्ठू लाल धाकड़, जनपद उपाध्यक्ष प्रतिभा शुक्ला सहित 40 से ज्यादा सरपंच, पूर्व सरपंच और कांग्रेस पदाधिकारियों ने पार्टी की विचारधारा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विकास कार्यों से प्रभावित होकर भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने पार्टी में शामिल होने वाले कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं का स्वागत करते हुए कहा है कि ये भरत मिलाप हुआ है। आज इस भरत मिलाप से इंद्र देवता भी प्रसन्न हुए और हल्की बारिश भी की। आप लोगों का उसी प्रकार से कांग्रेस छोड़ी है जिस प्रकार देश को आजाद कराने के लिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस छोड़ी थी। आप लोगों ने देश को परम वैभव पर पहुंचाने के लिए धर्म के कार्य में रोड़े अटकाने वालों के कारण पार्टी छोड़ी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में काम करने के लिए आप सभी लोग पार्टी से जुड़े हैं।
इतनी बड़ी संख्या में एक साथ भाजपा परिवार में दूसरे दलों के नेताओं और कार्यकर्ताओं का शामिल होना ये बताता है कि भाजपा 370 से ज्यादा सीटें लोकसभा में जीतेगी और नरेंद्र मोदी फिर से देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद विष्णुदत्त शर्मा ने कहा कि प्रधानमंत्री के प्रति देश और प्रदेश के लोगों का विश्वास है कि बूथ स्तर तक कांग्रेस और अन्य दलों के नेता और कार्यकर्ता भाजपा में शामिल हो रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी एक परिवार है, परिवार का लगातार विस्तार हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो तक भारत को विकसित बनाने के संकल्प लेकर काम कर रहे हैं। हम सब मिलकर इस संकल्प को पूरा करने के लिए काम कर रहे हैं और विकसित भारत बनाने के लिए काम करते रहेंगे। जहां एक तरफ बीजेपी 400 पार का नारा दे चुकी है और उसकी तैयारियां भी साफ तौर पर नजर आ रही हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अगर विपक्षी पार्टियों की तैयारियों की बात करें तो क्या चल रहा है किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। वैसे आपका क्या मानना है, क्या कांग्रेस बीजेपी को टक्कर दे पाएगी या फिर उसकी तैयारियां इस लेवल की हैं? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए capital TV के साथ। नमस्कार।